फ्रेंड्स, आप लोगों ने देखा ही होगा कि नियर बाय शेयर जो है वो अब आपके विंडोज़ लैपटॉप में भी आ चुका है, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो कि बोल रहे हैं कि उन्हें जो है कम speed मिल रही है। तो इसका मैं सबसे बड़ा कारण आप लोगों को बता देता हूँ। नाउ यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, जिस मोबाइल से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसी मोबाइल से जो है मैं वीडियो इस लैपटॉप में यहाँ पे भेज रहा हूँ और speed एवरेजली आप लोग अराउंड फोर एमबीपीएस जो है देख सकते हैं। नाउ देखा जाए तो ये बुरा है, ठीक है, because मैंने देखा है mobile to mobile near by share में जो है साठ सत्तर एमबीपीएस की speed भी जाती है और एवरेजली पच्चीस तीस एमबीपीएस जो है आप लोगों को मिलती है। तो यहाँ पे एक चीज़ आप लोग नोट करना कि जब भी आप अपने लैपटॉप में फ़ाइल भेज रहे हो अपने मोबाइल से via near by share, make sure कि आपका जो वाईफाई हो वो वाईफाई सिक्स आप लोगों ने सिलेक्ट किया हुआ हो, ठीक है, because ज़्यादातर केस में वाईफाई आप लोगों को वाईफाई फोर या फिर वाईफाई फाइव देखने को मिलेगा, उससे speed कम आती है। मेक श्योर कि you have wifi six, तब आपको जो है अच्छी खासी खतरनाक वाली साठ सत्तर एमबीपीएस वाली speed देखने को मिलेगी।